बात पीम मोदी कीजिया, कोरोना से जंग को साथ महीने बीच चुके हैं, ये लड़ाई किस मोड पर है और क्या कुछ और करना बाकी है? अर्थवेवस्था को वे नुकसान के बावजू 2024 तक 5 ट्रिलियन डॉलर एकनॉमी बनने का लक्ष बहरत कैसे हासिल करेगा? इन मुद्धों पर आखिर क्या कहना है पीम मोदी का इस रपोर्ट में आपको बताएंगे कि आखिर एकनॉमिक टाइम्स में दिये गए इंटिव्यू में पीम मोदी ने, क्या बाते कही हैं? आईए देखते हैं. कोरोना काल में प्रधान मंतरी मोदी ने एकनॉमिक टाइम्स को पहला इंटिव्यू दिया. इसमें उन्होंने करीब साथ महिनी से कोरोना के खलाब जंग लड़ रहे देश की अर्थ विवस्ता, लोकडाउन के फैसलिक, कोरोना वैक्सीन टिका करन, कोरोना के खलाब भावी जनकोली का तमाम सवालों के जवाब दिया. मोदी ने देश की जनता का धन्यवाद दिया, उन्होंने कहा कि देश की एक जोटता के मंतर ने कोरोना के खलाब लड़ाई में अहम भूमी का निभावी. पूर ये देश ने एक टीम के तौर पर काम करके, कोरोना को हराने में सर प्रति मिलियन के मिर्टिय पर देखा जाए तो कई विकसे देशों में भी हमारे लिए सभी एहतियातों का पालन करना बेहस जरूरी है इनमें चाहे वो मास्क पहनना हो या हाद धोना या पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ही करना क्यों ना उन्होंने जोर देकर कहा कि जब तक दवाई नहीं तब तक धिलाई नहीं पीते महिनों में एक बात तो एक पॉजिटीव लड़नी के तोर पर सामने आई और बो यह है कि इस सरह की महमारी के दौर में डिलिवरी मेकनिजम को आधार बना कर कोरोना जैसी भीमारी से जंग को जीता जा सकता है डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरी देश ने इतने कम समय में बिना किसी भरष्ट चार के इकर के दिखाया है सबसे बड़ी सीख रही कि देश की सरकार और इस देश के लोग एक साथ किसी भी चुनोती का सामना कर सकते हैं केंद्रो राजे सरकारे एक टीम के तोर पर काम कर रही है पबलिक और प्राइवेट सक्टर एक साथ आ गए हैं इसके अलाबा सभी मंत्रालियों दुआरा सभी जिम्मेदारियों का ठीक से निर्वहन भी किया जा रहा है यहां तक की जरता भी इस लड़ाई में पूरी तरह से साथ दे रही भारत में कोरोना संक्रमन की सिति पियम मोदी के मुदाविक हमारे देश की मृत्युदर दुनिया में सबसे कम है और रिकवरी रेट सबसे ज्यादा इसके अलाबा एक्टिव केसिस की संख्या में भी लगातार गिरावर दर्ज की जा रही सितम्बर महा में हम 97,894 हर दिन केसिस के पीक पर थे वही अब उक्टिवर के अंत में नही केसों की संख्या 50,000 तक आप पहुंचिया ऐसा इसलिए संभाव हो पाए क्योंकि पूरे देश ने एक जुट होका टीम इडिया की तरह काम किया पीम नरेंद्र मोदी ने कोरोना वैक्सीन को लिकर भी अपनी सरकार की तैयारियों की जानकारी थी उन्होंने आश्वस्त किया कि देश के आए आखरी छोर पार मौजूद आदमी तक कोरोना वैक्सीन पहुंच आए जाए PM मोधी ने कहा कि देश के हर नागरी को कोरोना वैक्सीन लगीगी यानि फ्री टीका करण के तरफ इशारा किया गया विपक्ष नहीं चाहता क्रेशी कानूनों का श्रे हमें मिले खेती कानूनों के विरोध पर PM मोधी ने कहा कि कई एक्सपर्ट ने इस सुधारों की लंबे समय से पैरवी किया मुद्दा ये है कि विपक्ष नहीं चाहता कि इसका श्रे हमें मिले नहीं रहत पैकेज पर उन्होंने कहा कि हम देखेंगे कि एकॉनमी को मजबूत बनाने वाले सभी कदम समय समय पर उठते रहे कोरोना पर विपक्ष की आलोचनाओं को भी उन्होंने सिरे से खारीच किया 2024 तक पांश ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी का लक्षे जरूर हासिल करें पीम मोदी ने भरोसा जता है कि भारती अर्थ व्यवस्ता दोजार चौबीस तक पांश ट्रिलियन डॉलर के लक्षे को हासिल कर दे में काम याव रहे PM ने रिवाइवल के लिए 5 संकितों का भीज दिखर किया क्रिशी रिकॉर्ड उत्पादन और खरीद FDI अप्रेल अगस के बीच 35.7 बिलियन डॉलार 13 फीज दिकाई साप ओटो मोबाइल, ओटो सेक्टर के मांग वापसी के संकित उत्पादन स्थी रिकवरी से ब्राजील और चीन के बाद तीसरे स्थान पर भारत, EDF को नए सब्सक्राइबर के रजिस्टेशन नौकियों में इजाफे के संकित PM ने कहा कि निराशावादी लोगों को इस पर संधे हो सकता लेकिन देश की जनत्या को इस लक्षय को हासी करने का पूरा भरोसा है और इसी भरोसे से हमारा आत्म विश्वास भड़ता है Bureau and Paul, First Indian News